नमस्कार, स्वागत है आप सभी का यूपी mukhya sevika bharti 2022 exam date को लेकर के यहाँ पर बड़ी खबर है। जैसा कि हमने आपको लगभग एक महीने पहले ही आपको सारी चीज़ें बता दी थी, उस समय एक्सपेक्टेड थी, अब जो है चीज़ें लगभग कंफर्म है। वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। इसमें हम लोग शॉर्ट लिस्ट की जो मेंस एग्जाम के लिए नोटिस आने वाली है, साथ ही साथ पीईटी कट ऑफ को लेकर के भी बात करेंगे। और हमारी क्लासेस डेली जो है आपको शाम सात बजे मिल रही हैं। जितने भी क्लासेस अभी तक टोटल नाइनटीन उन्नीस क्लासेस हो चुकी हैं और सभी क्लासेस सभी प्रैक्टिस सेट आपके आने वाले एग्जाम की तैयारी के लिए बहुत बेनिफिशियल होगा आपके लिए, लेकिन आप लोग प्रैक्टिस सेट पूरा देखा करिए। और एक चीज़ आप और ध्यान रखिए कि जो भी क्लासेज आपको आगे भी मिलेंगी, कोई भी क्लास आपसे मिस नहीं होना चाहिए। और वीडियो को आप लोग जितना हो सके आप शेयर कर दिया करिए, बिल्कुल आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट निःशुल्क जितने भी प्रैक्टिस क्लासेज आपको अभी मिल रही हैं और आगे भी आपको मिलते रहेंगे। पीडीएफ आपको हम थोड़ा सा समय लेकर के हम पीडीएफ सबकी प्रोवाइड कराएंगे, रिवीजन आप उससे कर सकते हैं, साथ ही साथ आप उससे मॉक टेस्ट भी दे सकते हैं। exam date बताने से पहले आप सभी को यहाँ पर बताना चाहते हैं कि जो लगभग फॉर्म की संख्या भरी गई है आपकी परीक्षा में, वो बिल्कुल ऑफिशियल कोई डाटा तो नहीं है, लेकिन हमने आप सभी को बताया था कि साठ हज़ार से लेकर के पैंसठ हज़ार के आसपास तक जो है फॉर्म आपकी भर्ती में भरे गए हैं। देखिए कौन क्या बता रहा है हमें उससे मतलब नहीं होती है। हमारा कार्य है आपको सही स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कराना, हमारा कार्य है आपको सही और ऑथेंटिक जानकारी जहां तक संभव होता है वहां तक आपको सही जानकारी मिले, जहां तक सही जानकारी प्राप्त हो पाती है। तो साठ हज़ार से लेकर के पैंसठ हज़ार तक जो फॉर्म है टोटल आपके भर्ती में भरे गए हैं। अब इसमें कुछ लोग ऐसे भी कैंडिडेट हो सकते हैं जो हो सकता है कि एलिजिबिलिटी के हिसाब से उनकी एलिजिबिलिटी ना हो, वो बात की बात है, लेकिन हम यहाँ पर सभी को मान के चलेंगे। कैटेगरी वाइज अगर देखा जाएगा तो पीईटी की जो कट ऑफ होगी वो बनेगी। क्यों बनेगी? क्योंकि पंद्रह गुना से ज़्यादा अभ्यर्थी होने पर, पंद्रह गुना तक से कम रहेंगे तो सबको मौका मिल जाएगा, पंद्रह गुना ही अभ्यर्थी टोटल लिए जाएंगे। टोटल सीट्स यहाँ पर है छब्बीस सौ तिरानवे, पंद्रह गुना करेंगे टोटल का तो लगभग चालीस हज़ार प्लस कुछ होगा। और कैटेगरी वाइज चूँकि इसमें देखा जाएगा, टोटल नहीं देखा जाएगा, सबकी फीमेल, हम आपकी भर्ती में सभी फीमेल ही है, तो बाकी जो अदर कैटेगरी है, जनरल है, ई डब्ल्यू एस है, O B C, S C, S T, सबकी जो है अलग अलग पी ई टी की कट ऑफ आएगी। और इसमें जैसे एस टी है, विशेष आरक्षित वर्ग के कैंडिडेट हैं, इन जो कैटेगरी है इनमें सबको मौका मिल सकता है। मतलब अगर आपके एक नंबर हो तो आपको पूरी उम्मीद रखनी है कि आपको एग्जाम देने का मौका शत प्रतिशत मिलेगा। लेकिन एस सी कैटेगरी है, ई डब्ल्यू एस है, इसी तरह से जनरल है, ओ बी सी है, यहाँ पर जो है हो सकता है कि थोड़ा सा पीईटी का कट ऑफ हाई जाए, जैसे छः नंबर, सात नंबर, आठ नंबर, नौ नंबर, दस नंबर। दस नंबर से ऊपर जाने की उम्मीद बहुत कम है, दस नंबर से कम ही रहेगा पीईटी का जो आपका नॉर्मलाइज्ड स्कोर होगा या फिर जो वास्तविक स्कोर होगा, नॉर्मलाइज्ड स्कोर से ही आप देखिएगा। और अभी मैं केवल बता रहा हूँ आपको लगभग इतना जा सकता है, बाकी अभी जिनके एक नंबर हो किसी भी कैटेगरी में आप सभी लोग तैयारी करते रहिए।
क्योंकि कोई ऑफिशियल डाटा तो है नहीं कितने फॉर्म भरे गए हैं। हो सकता है कि जनरल ओबीसी में भी दो तीन नंबर वालों को भी मौका मिल जाए, इसलिए आप सभी लोग तैयारी करते रहिए। शॉर्ट लिस्ट की नोटिस कब तक आ सकती है, अब आपका, आपके मन में ये सवाल होगा। तो शॉर्ट लिस्ट की जो नोटिस है वो दीपावली पर्व के आसपास तक देखने को आपको मिल जाएगा, अभी नहीं मिलेगा, इस महीने नहीं, लगभग आप दीपावली पर्व से पहले आ जाना चाहिए। लगभग आप 10 से 15 अक्टूबर के बीच में, या हो सकता है आयोग के ऊपर, हो सकता है पहले भी दे दे, लेकिन अभी जो एक्सपेक्टेड डेट है मैं आपको वो बता रहा हूँ। शॉर्ट लिस्ट की नोटिस जिसमें मेंस एग्जाम के लिए कितनी पीईटी की कट ऑफ जा रही है और exam date भी वहीं से पता चल जाएगा, और उसके बाद जो फिर मेंस एग्जाम के लिए पेमेंट कब से होंगे, सारी चीज़ें पता चल जाएंगी, एडमिट कार्ड, कार्ड कब से निकलेंगे। तो आपका जो एग्ज़ाम है mukhya sevika का, नवंबर लास्ट या फिर दिसंबर में 15 दिसंबर तक, इसी के बीच में आपकी परीक्षा हो सकती है। नवंबर के शुरुआत में आप छोड़ दीजिए, नवंबर में एक वीडियो 2018 भर्ती है, उसका भी री एग्जाम होना है, तो उसकी exam date नवंबर में देने वाले हैं। अभी जो आयोग का विचार है, बाकी देखिए कब तक वो दे पाते हैं। तो नवंबर के लास्ट में या तो आपकी परीक्षा हो सकती है चीफ सर्वेंट या हेड सर्वेंट या mukhya sevika की, या तो दिसंबर में 15 दिसंबर से पहले पहले, क्योंकि बिल्कुल जो है ठंड जब पड़ेगी ज़्यादा उस समय परीक्षा आपकी नहीं करवा पाएंगे, या उस समय परीक्षा नहीं होना चाहिए 20-25 दिसंबर के बाद और 4-5 जनवरी तक, वो 10-15 दिन आप छोड़ दीजिए। जब भी होगा ना 15 या इसको फिर आप 20 दिसंबर कह लीजिए, 20 दिसंबर से पहले पहले या फिर नवंबर लास्ट में आपका जो exam date है। तो अब आप यहीं से अंदाज़ा लगा लीजिए आपके पास कितना समय है। मैं जो आपको क्लासेज प्रोवाइड करा रहा हूँ, आप देखेंगे प्रश्नों की संख्या मैं बहुत ज़्यादा लेकर के आता हूँ। अगर 40 प्रश्न होते हैं, एक एक प्रश्न में 2 3 4 5 प्रश्न मैं उसी में रिवाइज कराता रहता हूँ, बार बार मैं चीज़ों को रिपीट करता हूँ। मुझे पता है कि आप लोगों में से बहुत लोगों को सब चीज़ें पहले से पता होंगी, बहुत लोगों को नहीं पता होंगी। जिनको पता है आपका रिवीजन होगा, जिनको नहीं पता उनको सीखने का मौका मिलेगा। हमारा केवल ये नहीं कि बस हमने क्वेश्चन बताया, आंसर दिखाया, फिर अगला क्वेश्चन, उससे क्या मतलब है। केवल रट के थोड़ी जाना है एग्जाम में, हमें चीज़ों को समझ के जाना है ताकि कोई भी उससे रिलेटेड प्रश्न आए और जब आप प्रैक्टिस सेट करें हमारा तो आपको वो सब चीज़ें याद होनी चाहिए। इस प्रकार से हमारी कोशिश होती है। बाकी कोई ना कोई कमी अगर रह जाती है तो आप लोग हमें प्लीज़ बताया करें कि हाँ ये कमी आपके रह जा रही है क्लासेज में, उनको हम सुधारने का प्रयास करेंगे, क्योंकि आपकी तैयारी मतलब हमारी तैयारी है। हमारे चैनल से जुड़े हैं आप तो अधिक से अधिक लोगों का सिलेक्शन हमारे चैनल के थ्रू होना चाहिए। हमारे तो ये पूरी कोशिश है कि जि-, जितनी ज़्यादा बहनों का सिलेक्शन हमारे चैनल से हो जाए। तो आप लोग वीडियो को पूरा ज़रूर देखा करिए और जितना हो सके आप सेशन को आप प्लीज़ शेयर कर दिया करें सभी बहनों तक, जितने भी लोगों ने फॉर्म भरे हैं mukhya sevika के लिए, ताकि सबको जो है एक अच्छा प्रैक्टिस सेट स्टडी मटेरियल और बिल्कुल निःशुल्क मिलता रहे। और पीडीएफ हम आगे आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कराएंगे। टेली-, पीडीएफ के लिए आप सभी परेशान मत होइएगा।
तो ये हो गई यूपी mukhya sevika bharti 2022 से संबंधित आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना। बाकी आगे की कोई भी कंफर्म कोई भी जानकारी आपके भर्ती से रिलेटेड होगी, आप सभी को इसी चैनल पे सही और ऑथेंटिक जानकारी प्लस आपको mukhya sevika की क्लासेज आपको मिलते रहेंगे रेगुलर। तो आज शाम को सात बजे फिर से हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास, क्लास ट्वेंटी में। आप सभी लोग पहले से तैयार रहिएगा समय निकाल करके, और थोड़ा सा वीडियो को आप लोग ना, जैसे अगर आपको लगे वीडियो थोड़ा सा स्लो है तो आप क्या क्या करिए, उसको 1.25 पे या फिर 1.50 पे स्पीड, स्पीड आप लोग देख लेते हैं ना, जो राइट साइड में ये वीडियो आपका चल रहा है, यहाँ पे राइट साइड में जो डॉट होता है उस पर आप क्लिक करेंगे तो उसमें क्वालिटी, वीडियो की स्पीड सब कुछ उसमें आता है। तो वहाँ पे आप ऑप्शन चूज करके वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर लिया करिए 1.25 पे। जैसे अगर आपको लगता है कि हमें थोड़ी सी और स्पीड चाहिए, थोड़ा कम समय में हम वीडियो को पूरा देख लें। बाकी हमारे स्तर से आप देखेंगे मैं चारों ऑप्शन भी नहीं पढ़ता हूँ ताकि आपका समय कम से कम बचे, लेकिन जो एक्सप्लेनेशन देना होता है, जो क्वेश्चन होता है, जो चीज़ें समझानी होती हैं, बस वही समय लगता है, कोई भी अतिरिक्त समय आपका नहीं लगता। तो वीडियो को आप लोग पूरा देखा करिए, पूरा देखने के साथ साथ ही आप लोग सेशन को शेयर जरूर कर दिया करें और लाइक तो आप लोग प्लीज़ कर दिया करें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।